अगर अगर आप रूट अगे तो इसके अगर नेवादी का खुड़ में अपनी सगर पेंटा रहेगा और बाकी तन्दा आई है तो आई खड़ा हो जाई हो अगर अगर नेवादी का खुड़ो तो इसके पैटे रहेंगे तांदी के सुनेगे समय का सोलने से वक्ता ज्यान रहेगे मोहुपत की इस पंशारत में सबसे पहले आप सभी का अर्थिक सवाकत हैं अरश्चिकारा की तरफ से आप सभी के चल्मों में हाथ जोड़कर राम राम सत्षरी अकाल अस्लाम अलेकूं आप लोगों का प्यार दिखाई दे रहा लेकिन एक चीज मेरी तरफ से हाथ जोड़कर आप सबसे मिन्ती हैं शिर्फ दो मिन्ट के लिए सब चुपो कर बैठेंगे कोई ताली नहीं वजाएगा हम पंशायत में आए हैं अगर इस पंशायत में कोई फैसला ही नहीं नीकिला तो पंशायत क्या हुई इसलिए आप सबसे पुजारी से तो मिन्ट तक कोई भी कारी नहीं बजाएगा किसी के मुख से कोई भी आवाज नहीं निकलनी चाहिए सबसे पहले मैं चरणों में रामराम करता हूं यहां के जो करांती कारी जिन से हमें लगना शिक्का जो हमारे योगता है आज के राकेश टिकेट जी गरू नाम चडूरी जी मेरे अंकल जी राकेश कोथ जी फुरेश कोथ जी मापी चाहूंगा सत्यपाल मलिक जी और मेरी मातर सक्तिया मेरी जितनी बेने ये सबात की योदा एक पर जोड़तर तरी बदानी तो इनके लिए बदानी अब बाती है हिंडूस्तान था जब हम सब एक थे आगादी के बाद हम हिंदू मुसलमान कैसे हो गए हमारे को साटीफिकेट कोड़ अंग्रेशों की खाकी सब्ड़ीपैंडनी शुरूँ की, खाकी शब्ड़ीपैंड कर फौसन हमारे को सेटिफिकेट दे रहा कि तू इंदूस्तानी है, तू हिंदू है, तू मुसलमान है, मैं आहीं बात कहता हूँ, अगर किसी के पास हो इस महफिल के अंदर अगर संब के बता देना संग तो वो बड़ा नंग है जिसने अमारे को लगतर दिया अब बार तक्ति है नू मेवाद और मेवातियों की मेवाति लोग मेव कौन हैं सबसे पहले हिंदूस्तान की जो गिंटी हुई जंग सिंख्या की उननी सो एक मैं तोवारा से घिंटी हुई आप लोगों को अंग्रेजों ने बोल दिया भहिया आप हिंदू नहीं हो आप तो मुसल्मान हो इनकी घिंटी करती मुसल्मानों में फिर 1926 के दोरान और 326 के दोरान इन पर ठटपा लगा दिया कि आप सब मॉंडेन है बाइशा मैं बठा दूमाई नचू बैठ जाओ नीचे बैठो शांती मना लो यार कमाल कर रहे हो अपने आदमी प्रोग्राम बढ़ादोगे आज चोड़कर विंती आवाज नहीं आनी चुई है आप सभी से विंती है आप सब्सक्राइब को इतना कहूंगा आप लोगर पर ठटपा लगा के बना दिया कि आप मुस्मान हो निस सो से तारिस में चे बहमाजाद हुए आजान के बाद करते हैं मेवात में एक बड़े भाई वैसे आपके बीच में गुजरी था और गुजरा की तरफ से प्यार मौपत का पेगाम लेकर उत्रपरदेश ते समाजवादी पार्टी के विदायक शोड़ी अतुल परदान जी हमारे बीच में परदान जी का स्वागत है वापिस आत कि यहां से मिट्टी खोद के देख लेना इस मिट्टी के अंदर हिंदू, मुसल्मान, स्री किसाई, सबका रख्त मिलेगा इस हाज़ादी के लिए लेकिन उसके बाद ऐसी क्या बात है कि हिंदू और मुसल्मान हमेशा के लिए एक दूसरे के दुश्मन हो दे जवालाल नेरू और मौम्मद अली जिन्ना दोनों को राजनिती का कीड़ा था, दोनों को परदान मंतरी बनना था जिन्ना को बोले अपने मौम्मद मुसल्मान एक दरब ले जा और नेरा पाकिस्तान बढ़ा दे केरे को परदान मंतरी बनना तू वहां बढ़ जा और जवारलाल ने बोलना मैं हिंदू और राजनिती करूँ है इंका परदान मंतरी मैं बनना दो देस अलग हुए शिरफ र पाकिस्तान में कृपimes और राजनिती मम क्रद दिल्य से रेल नदर बैसितीते अपलोकों को पाकिस्तान बेज़ देते तहने कई हमारा हिंदुस्तान है हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं हम रहें गैया हिंदुस्तान पांगे लेके जाना है तो हमारी लास को लेके जा सकते हो जिन्दा मेवाति को नहीं इस बात का पता लगता कि मेवातियों ने जिद पकड़ ली देश के समस्य बड़े लेता उस वक्त के बप्पू गांदी को बुलाया गया कि यह होना सकता है इंदों को और कोई नहीं यह अधिले है यह जिस चीज परड़ जाते हैं जान दे देते हैं वापिस नहीं आजते हैं आपके मेवात लूं के अंदर घासेडा गाओं है वहाँ पे बपू गांदी जी आए गांदी में आप लोगों को मनाया तुमारे को अच्छी सुईदा दिलवांगा अच्छी फैसलेटी दिलव वापिस आजाओगे शंती होने के बाद ये गांदी के सथ थे उसी वड़ एक मेवाती बुजरवी में खड़ा होकर कहा हो गांदी जी अमारे को हमारे देश के अंदर मिट्टी दे दो मिट्टी नशीब करवा दो वो कपी है अप देश को छोड़िगे नहीं जाएंगे ये बात सुनने के बाद गांदी ने एलान किया मेवाती हिंदूस्तान की रीद की अपनी है और मेवाती यहीं रहेगा अब बात आती है आप लोग पिछड क्यों रहे हो मेवात की ख़बर पढ़के देखते हो कभी हमारी साइट जो अटबार आता टीवी आता उसमें दिखाया जाता है मेवात मीनी पाकिस्तान है मेवात के अंदर तो बनातकार होते हैं मेवात के अंदर आदमियों को काता जाता है हमारी नई यूथ यूए पीडी उस अख़बार को पढ़ती है पच्छे दारियों की बाते सच भान के उस पे अमल करती है उनको यह दिखाई नहीं देता कि इस देश को जो हान में चला र ये कर बात आती है जिस ज़ने में यूद्र रश्ना और कर आकर शियुख डियाने उन्मसितीं मुसल्मन के और मुसल्मान के अंदर थे 77 के राख उन्हों ने फिर disclaimer कγαघसे एक मुसलिम परिवार में पैदा हो कर या हिंदु मुसल्मान करवार कर हमारे को मरवाना चाहते हो अब बात अत्ती है कमी की कमी कहा है सिस्टम में कमी है आप लोगों के अंदर कमी है हमारे अंदर वो कमी क्या है बगत सिंग राजगरूर सुक देव लाहर जेल के अंदर जब फासी कोड़े जा रहे थे उसके बाहर जेल के बाहर लाखो आदमियों की भीड़ थी सब उनको करांती कारी मानते थे सब उनको देश भक्त मानते थे वे लाखो आदमी बाहर चिला रहे थे इंकलाब जिन्दाबाद लेकिन एक भी आदमी के अंदर इंसानियत नहीं थी वहाँ जितने बाहर ख़़े थे हिंदू मुस्लिम सी किसाई ख़़े थे हिंदूस्तानी कोई नहीं ख़़ा था अगर वहाँ हिंदूस्तानी ख़़ा होता उन सब की ताक देख होती वे लखो आदमी उस जेल की एक एक गीट उखाते हैं जेल का नामों इसान नहीं मिलता और हाज बगचिंग लाज बूस होते हो तुमारे भी जिन्दा होते हैं वही है अलाज नहाज हैं आप लोगों के लिए जब हम बोलते हैं बोलने से बहले तो हरस्टिकारा सब का बोलने के बाद बाताती है तो जाट जाती से है और जाट जाट इंदू ठेही नहीं कमाल है वही हमने इंदूस्तान के लिए जनम लिया है मैं पूछना चाहता हूँ जब पोडर पर कोई बेटा कोई पच्छा शरीद होता है आप लोगों ने उसकी जाती क्यों नहीं दिखाती है आज तक किसी गुजराती बाबू ने सरद के उपर लगाई लगी है आज किसी गुजराती बाबू ने हिंदुस्तान के लिए स्रीदी दी है अरे लगे हम मरे हम देश को तलाए हम और देश के राजा भू आप लोगों के अंदर कमी ये है आप अपने आपको नहीं पैचानते आप अपनी ताकत को नहीं पैचानते आप अपने बच्चों को आगे नहीं बढ़ने देते ये कमी आप लोगों में जब आपका अपता रोड़ पे मरता है दो आने के दूस बहिए आपके बच्चे को हिंदु मुसल्मान बढ़ा के मार देते हैं आप यूस लाजरीती में बच्चाते होगे आप लोगों के अंदर ताकत रही है क्या आप अपने खूल को भूल गई क्या या दंकीों से प्रिने वाले ओरत धंकीों की बात करो मेरी योरत जिसके साथ मेरी साती हो रही है उसके पेट में दूसरा बच्चा है मेरे को यह भी यकीन नहीं है उसका मुद देख पाऊंगा या नहीं जिस तिंचे नू मेवाद के उपर मैं बोला मैंने सरवात की ऐसी ऐसी दंकी ऐसी ऐसी आदमियों की सुबा मार देंगे श्याम मार देंगे खिर्पी मैं एक बाग कहता हूँ इस सरकार को समय तुम्हारा राज तुम्हारा हिम्मत है तो मार लेड़ा अगर मेरे बुद्रक जाके इनका समय आ गया इन लोगों ने हमारे को तक देदी हम भागने का मुका नहीं देंगे आप लोगों ने करना है अरे इस देश का राजा किसान होता है किसान इस देश को समालने वारा किसान का बेका जोबान होता है और आप लोग अपनी ताकत भूलकर हिंदू मुझलिन चार्ट ब्रामर में भसकर उन लोगों के भैका में बेराए हुए हुए चार्ट तरफ से दर्टी माप लेना हर साथ किलोमीटर पर एक मंदिर मिलेगा हर बारा किलोमीटर पर एक मस्जिद मिलेगी हर पांच किलोमीटर पर पीर बाबा मिलेगा माँ आप सभी सात्यों से एक बात पूछना चाहता हूँ सच बताना दिल से बताना क्या एक भी हिंदूस्तान का राजा शिक्ष्या, सवास्थ है, रोजगार, पढ़ाई लिखाई की बाते करता है जरूरत ही नहीं क्योंकि उनको मज़ा आ गया है हिंदू-मुस्लीम उनकी खुराक हो गई है आप लोगों को लड़ा पुर्शी पाओ और फिर आप लोग भाड़ में जाओ अरे आप लोग कब जागोगे माँ आप लोगों से सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ अगर आप लोग इस मेवाद की पंचायत को पिना किसी निरक्षन के वापिस अपने घर्च ले जाते हो आपके बेटे आपके उन वच्चों की उमिदे ठूच जाएंगी जो आज हमको धंकिया देते हैं उनकी धंकिया सच हो जाएंगी और आप लोगों में एक कमी है जब आप लोगों की कोई लडाई लड़ता है उस वक्त तो आप कांग घिचते हो और जब आपका बेटा आपका बचा मर जाता है तब उसकी आप मूर्तिया बनाते फिरते हो अले जिते जी अपड़े का हाथ पगड़के क्यों नहीं जिते हिंदु मुशलमान की करे नूमेवाद की करे ताकि शर्कार को पता लगी जाए जो आप बखाने वाली कलाशी करे हो वो अब नहीं चलेगी आप लोगों की और एक नारा जोरदा हम सब एक हैं मैं बोलूँ हम सब आप लोगों के एक हैं पता लगना चीए कुर्शी के ठेकेदारों को चलो आप कुर्शी पे पैठ नहीं सकते उस कुर्शी को हिलाने की इमत तो रखो हंग शाफ एक हैं इंकलाफ जिंदाबाफ इंकलाफ जिंदाबाफ निकलिए आपका बस्टा आपका बेटा हूं जी बहुत बहुत धन्यवाद आदें जी रादे राम जी में